Hello friends, welcome friends. अब आप एक काम कीजिए, आप एक प्रोग्राम बनाइए दो नंबर को प्लस करने का, वही पुराना प्रोग्राम, पर आपने इस बार क्या यूज़ करना है, फंक्शन यूज़ करना है, ठीक है। इससे आपका फंक्शन का कंसेप्ट क्लियर होगा। इस वीडियो को पॉज कर लीजिए और ट्राई कीजिए। आई होप आपने ट्राई किया होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे बनना था ये प्रोग्राम। सबसे पहले तो मैं एक फंक्शन डिफाइन कर लेता हूँ। फंक्शन डिफाइन करने के लिए डिफाइन कीवर्ड, उसके बाद मुझे ये देखना है कि फंक्शन मेरे को किस नाम से बनाना है, ठीक है। मान लीजिए मुझे फंक्शन एस सम नाम से डिफाइन करना है, ठीक है, जो कि हमारे लिए क्या काम करेगा, दो इनपुट लेगा, ठीक है, दो इनपुट लेगा, ठीक है। यहाँ पे कोलन का साइन जरूर लगाना है, ठीक है। और हमारे लिए आउटपुट में क्या देगा, आउटपुट में देगा हमें दो नंबर का सम, ठीक है। तो ये हमने फंक्शन डिफाइन कर दी, कर लिया, ठीक है। अब हम वही काम करेंगे पुराने वाला, एक्स, एक्स में हम यूजर से इनपुट करवा लेंगे फर्स्ट नंबर, ठीक है, एंटर फर्स्ट नंबर, ठीक है। और वाई में इनपुट करा लेंगे यूजर से सेकंड नंबर, ठीक है, एंटर सेकंड नंबर, ठीक है। इतना काम तो हो गया। अब मुझे क्या करना है, इन दोनों का सम करना है, ठीक है। मान लीजिए वो सम मुझे स्टोर करवाना है जेड वेरिएबल में, ठीक है। और अब, अब मुझे याद आया कि दो नंबरों को सम करने का काम एक फंक, एक फंक्शन कर देगा हमारे लिए जो हमने डिफाइन किया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस फंक्शन को बुलाएंगे, फंक्शन आ जाए और हमारा काम कर दे, ठीक है। इसको बोलते हैं फंक्शन को कॉल करना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, फंक्शन को बुला लेंगे कि फंक्शन आ जा हमारे लिए ये काम कर दे, ठीक है। और फंक्शन क्या लेगा, दो आउट, दो इनपुट लेता था, ठीक है। तो इनपुट हम इस पैरेंथेसिस में लिखते थे, ठीक है। और यहाँ पे इनपुट कहाँ पे पड़ी है, एक्स में पड़ी है और वाई में पड़ी है, ठीक है। दो इनपुट लेगा तो यहाँ पे हम दो इनपुट डाल देंगे, ठीक है। अब एक और बात, अब हमने जब यूज़र ने एंटर किया होगा एक्स और वाई में तो इनपुट गई होंगी, ठीक है। तो कंप्यूटर को नहीं पता वो स्ट्रिंग थी क्या इंटीजर था, ठीक है। तो बताना पड़ता था, जैसे हमने पुराने भी प्रोग्राम बनाए हैं तो उसमें बताया हमें कि ये इंटीजर है, ठीक है, फ्लोट टाइप है, इंटीजर टाइप है, करेक्टर टाइप है। तो ऐसे ही हमें, हम यहाँ भी बताएंगे, ठीक है। अब हम फंक्शन को बुला के कहेंगे ले दो इनपुट ले, और दो इनपुट कैसी हैं, इंटीजर टाइप की, ठीक है। हम कहेंगे लो इंटीजर में चेंज हो गया दो इनपुट, ठीक है। अब ध्यान से देखिए ये प्रोग्राम, ठीक है, ओके। तो लो ये हो गया हमारा इतना काम, ठीक है। उसके बाद मुझे क्या करवाना है, प्रिंट करवाना है जो भी सम होगा। तो प्रिंट, प्रिंट मैं करवा लेता हूँ, sum of two number is, sum of two number is, ठीक है, प्लस जेड, क्योंकि जेड में सम पड़ा है दोनों का। अब ये जेड में क्या है, इंटीजर टाइप की वैल्यू गई है, ठीक है। अब मैं इंटीजर टाइप की वैल्यू दो स्ट्रिंग को कंकैटिनेट करवाने के लिए मैं यहाँ पे स्ट्रिंग फंक्शन यूज़ कर लूँगा और इसको सेव करता हूँ प्रोग्राम को और रन करके देखता हूँ, ठीक है। Enter first number, first number मान लीजिए मैं एंटर करता हूँ 15, सेकंड नंबर मान लीजिए मैं एंटर करता हूँ 40, sum of two number is 55, बिल्कुल सही है, ठीक है। आई होप आपने बनाया होगा, ऐसे ही बनाया होगा। अच्छा, तो ये तो हमारा बन गया प्रोग्राम। अब आप एक काम करना, आपका होमवर्क है ये कि आप फंक्शन बनाना एक स्क्वायर के लिए, एक मल्टीप्लाई के लिए, ठीक है। तो स्क्वायर के लिए बता दूं मैं, ठीक है। तो फंक्शन डिफाइन करना था हमें, ठीक है। तो स्क्वायर के लिए मान लिया हमें किसी नंबर का स्क्वायर करवाना है, ठीक है। तो इनपुट एक से ज़्यादा भी हो सकती है, एक भी हो सकती है और दो भी हो सकती है, दो से ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है। स्क्वायर के लिए एक इनपुट चलेगी, ठीक है। और मैं फंक्शन का नाम भी चेंज कर देता हूँ स्क्वायर। अब कुछ भी लिख सकते हैं फंक्शन का नाम, और आउटपुट में हमें क्या देगा, उसी उसी चीज़ का दोबारा से मल्टीप्लाई, ठीक है। मैं यूज़र से इनपुट करा लेता हूँ, ठीक है। यूज़र से मैं एक्स में एक नंबर इनपुट करवा लेता हूँ, ठीक है। यूज़र से मैं इनपुट करवा लिया, एंटर अ नंबर, ठीक है। तो ठीक है, अब मुझे क्या करना है, मुझे इस नंबर का स्क्वायर करना है जो भी यूज़र ने एंटर किया, ठीक है। अब मैं अब मैं अपने फंक्शन को बुलाऊंगा कि हाँ एक फंक्शन था जो कि नंबर का स्क्वायर कर देता था, ठीक है। अब मुझे मैं उसे याद करूंगा, उसे कहूँगा कि मुझे आउटपुट मान लीजिए स्टोर करवानी है वाई में, ठीक है। और मैं उसको बुलाऊंगा कि आजा, तो मैं उस स्क्वायर को कॉल, उस फंक्शन को कॉल करूँगा, ठीक है। ठीक है, उसके बाद मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे लिख दूंगा कि यहाँ पे इनपुट देनी है, तो इनपुट हमारी पड़ी है एक्स में, ठीक है। एक्स को मैं वैसे ही पुरानी तरीके से इंटीजर टाइप बता दूंगा, ठीक है। इतना हो गया। अब मुझे क्या रिजल्ट प्रिंट करवाना है, तो प्रिंट वैसे square of square of number is plus integer plus string type और वाई। इसको सेव कर लेता हूँ, इसको F5 से रन करता हूँ। एंटर अ नंबर, मान लीजिए मैंने एंटर किया 15, ठीक है। Square of number is two twenty five, ठीक है। आई होप आपने बनाया होगा ऐसी।
अब आप एक काम करना, एक फंक्शन को डिफाइन करना जो कि तीन इनपुट ले और उनका सम कर दे, ठीक है। बहुत ही आसान है, आप कर लोगे, ये मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं कि फंक्शन को स्ट्रिंग में कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो देखते हैं हम। तो उसके लिए हम वही करेंगे, दो इनपुट इनपुट लेंगे और आउटपुट में कुछ काम करेंगे, देखते हैं वो कैसे करते हैं। अब आप मान लीजिए आपने एक फंक्शन को डिफाइन करना है। एक फंक्शन हमारे लिए क्या काम करेगा, दो स्ट्रिंग्स को जोड़ देगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं वो कैसे करेंगे। फंक्शन को डिफाइन करना है तो डिफाइन कीवर्ड, ठीक है। फंक्शन का नाम हम कुछ भी रख सकते हैं। मान लीजिए मैं रख देता हूँ स्ट्रिंग नाम, स्ट्रिंग्स नाम का फंक्शन आप कुछ भी रख सकते हैं, स्ट्रिंग या सम स्ट्रिंग कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्या करेगा, दो इनपुट लेगा, ठीक है। यहाँ ध्यान दीजिए कि यहाँ भी हमें बताने की जरूरत नहीं है कि ये स्ट्रिंग है या क्या है। फंक्शन को डिफाइन करते हुए हमें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। जब हम फंक्शन को यूज करेंगे हम तब बताएंगे कि क्या चीज़ है ये, ठीक है, कि ये स्ट्रिंग है या क्या है, ठीक है। ये काम क्या करेगा, दो स्ट्रिंग्स को जोड़ देगा और आउटपुट के आउटपुट लेने के लिए हम रिटर्न और ये दो स्ट्रिंग्स को जोड़ देगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे याद आ, अब मुझे क्या करना है, दो स्ट्रिंग्स को प्लस करना है किसी दो स्ट्रिंग्स को। और मुझे याद आया कि एक फंक्शन डिफाइन किया था वो हमारे लिए वो काम कर देगा, ठीक है। मैं सिंपल क्या करूँगा, मैं सीधे डायरेक्ट प्रिंट कमांड यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, मुझे दो स्ट्रिंग को जोड़ना था तो मैं उस फंक्शन को कॉल करता हूँ भी फंक्शन, वो फंक्शन हमारे लिए वो काम कर देगा, ठीक है। उसके बाद स्ट्रिंग्स, अच्छा दो दो इनपुट लेनी है इसको अब, ठीक है। तो दो इनपुट दे देता हूँ मैं। अब मुझे यहाँ पे बताना पड़ेगा ये क्या चीज़ है, स्ट्रिंग है नंबर है, तो मैं स्ट्रिंग्स में लिख देता हूँ ना कि दो दो इनपुट, दो इनपुट मैं स्ट्रिंग में लिख देता हूँ, ठीक है। पहली इनपुट और कोमा डाल के दूसरी इनपुट लिखनी है हमें, ठीक है। दूसरी इनपुट मैं यहाँ लिख देता हूँ, ओके। तो ये हो गया। इसको सेव करता हूँ मैं, इसको रन करता हूँ F5 से, हर्षित शर्मा, ठीक है। तो ये था कि हम फंक्शन को स्ट्रिंग के केस में कैसे यूज़ करें। ये बिल्कुल ही सिंपल से सिंपल जो सा प्रोग्राम हो सकता था ये वो था, ठीक है। अब हम आगे चल के इसको और एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है। तो अब आप एक काम कीजिए, अब आपका ये होमवर्क है, आपको ये करना है, खुद ट्राई करना है जो मैं आपको दे रहा हूँ। थोड़ा चैलेंजिंग होगा पर आप ट्राई कीजिए, आपके पिछले सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे उससे। फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, अपना एक फंक्शन डिफाइन करना है जो आपके लिए कुछ काम करे। वो काम क्या करेगा आपके लिए, आपकी जो कि एक वेरिएबल में, ठीक है, कोई स्ट्रिंग की वैल्यू स्टोर होगी, ठीक है ठीक है, मान लीजिए कोई उसमें कोई स्ट्रिंग की वैल्यू स्टोर होगी, ठीक है, उसमें ना दो वर्ड होंगे, मान लीजिए ए बी सी, और कुछ देर बाद फिर से एक वर्ड होगा जो कि सेम होगा जो यहाँ पे था, ठीक है। तो आपका फंक्शन क्या करेगा, ये जो सेकंड वाला वर्ड है ना, इसकी पोजीशन फाइंड करेगा आपके लिए, ठीक है। इसमें अगर कोई भी दो वर्ड होंगे ना, जैसे कि यहाँ पे ए होगा और यहाँ पे ए होगा, अगर आप ए इनपुट देंगे तो आपको ए की सेकंड पोजीशन फाइंड करेगा आपके लिए, ठीक है। आपने ये आप आपको इसके लिए बहुत सोचना पड़ेगा, पर ये हो जाएगा अगर आपको पुराने कंसेप्ट क्लियर है, ठीक है। इसको अच्छे से समझ के करने की कोशिश करना, बहुत ट्राई करना, ठीक है, इससे आपका लॉजिक भी डेवलप होगा, ठीक है। आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मान लीजिए आपने एक फंक्शन डिफाइन करना है, वो कि क्या, जो कि क्या करेगा, किसी एक बड़ी सेंटेंस में से, किसी बड़ी स्ट्रिंग में से किसी भी कैरेक्टर की सेकंड पोजीशन को फाइंड करके बताएगा, उसकी सेकंड पोजीशन बताएगा। जैसे कि इसकी पोजीशन अगर थ्री है तो सेकंड पोजीशन कुछ भी होगी, फिफ्टी, फिफ्टी वन, वो हमें पोजीशन बताएगा। ये फंक्शन आपको पोजीशन बताएगा, पोजीशन बताने का काम करेगा ये फंक्शन, वो भी सेकंड पोजीशन बताने का काम करेगा, फर्स्ट नहीं सेकंड पोजीशन। ये बहुत ही चैलेंजिंग होगा आपके लिए, पर आप इसको ट्राई कीजिए। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। आप इसको घर से ट्राई करना, खुद आपका ही होमवर्क है, और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका सोल्यूशन बताऊंगा, ठीक है। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करना। Thank you friends.